तो दोस्तों, अभी तक आपने आम की ढेर सारी रेसिपी खाई होगी। kacche Aam ki launji, kacche Aam की सब्जी, कढ़ी, पना और फ्रूटी भी। लेकिन आज हम आम की बहुत ही नई रेसिपी बनाने जा रहे हैं। मेरी ये रेसिपी पूरी देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ आम का नाश्ता। मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। यहाँ पे देखिए दो कच्चा आम ले लिया है मैंने और ये तीन प्याज ले ली है। तो इसे हमने छिल के रख लिया है प्याज को। प्याज को इस तरीके से लंबे स्लाइसों में कट करेंगे। तो चलिए फटाफट इस तरीके से प्याज को कट कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे हमने सारी प्याज इसी तरीके से कट करके तैयार कर ली है। ये देखिए अब इसे रख देंगे बॉल में एक साइड में और आम को भी हम इस तरीके से कद्दूकस कर लेंगे। यहाँ पे आपको बता दें कि हमने आम का छिलका नहीं उतारा है। छिलके के साथ ही मोटे वाले ग्रेटर से इस तरीके से कद्दूकस करेंगे तो इसके लच्छे बहुत ही अच्छे निकलते हैं। और इस रेसिपी में आम को मोटे वाले ग्रेटर से ही ग्रेट करिएगा। तो यहाँ पे हमने टोटल दो आम लिए थे, kacche Aam. दोनों आम को हमने इस तरीके से ग्रेट कर लिया है, आप देख पा रहे होंगे। और ये देखिए बहुत ही अच्छे लच्छे निकल के तैयार हो रहे हैं, आप देख रहे होंगे। इस रेसिपी में जब इस तरीके से आम को ग्रेट करते हैं ना, तभी रेसिपी चटपटी और अच्छी बनती है। तो ये देखिए यहाँ पे दोनों आमों को हमने कर लिया है ग्रेट। और अब इन सारे लच्छों को कर लेते हैं इकट्ठा। और जो आम की गुठलियां हैं ना, उसे फेंक दीजिएगा, उसका काम हमें नहीं है इस रेसिपी में। ये देखिए, और आप देख पा रहे होंगे एकदम परफेक्ट लच्छे तैयार हुए हैं। ये देखिए इस तरीके से। अब हम इसे उसी बर्तन में रख लेंगे जिसमें हमने प्याज को पहले से रखा हुआ है। और ये गुठलियां फेंक देते हैं, प्याज वाले बर्तन में डाल देंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ आम के चटपटे पकौड़े। ये पकौड़े यकीन मानिए एक बार आप खाएंगे तो हर सीजन में, यानी जब kacche Aam का सीजन आएगा तो आप इन पकौड़ों को जरूर बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो ग्रेट किए हुए लच्छे थे इसे हमने डाल दिए हैं। और अब मैं डाल दूंगी दो चम्मच सूजी। यहाँ पे महीन वाली सूजी का यूज कर रही हूँ। आपके पास सूजी नहीं है तो चावल का आटा भी यूज कर सकते हैं। और उसके बाद डालेंगे हाफ कप बेसन। बेसन की जरूरत और होगी तो बाद में ले लेंगे। अब हम थोड़े से मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालते हैं, कलर बहुत प्यारा आता है। उसके बाद हम डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। अब डालेंगे हम थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा ही डालेंगे। इसके बाद हम साबुत जीरा डाल देंगे एक चम्मच के करीब।
और अब हम हरी मिर्च डालेंगे ढेर सारी बारीक कटी हुई। आप चाहें तो लाल मिर्च में ही बना सकते हैं, थोड़ा ज़्यादा डाल दीजिएगा। उसके बाद डालेंगे बारीक कटी हुई धनिया। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। पर अभी नमक तो हम भूल ही गए हैं, अब इसमें नमक का भी यूज़ करेंगे तो चलिए थोड़ा सा नमक भी हम ऐड करते हैं। ये देखिए डाल देते हैं नमक। और नमक डाल के अच्छे से हाथों से इसे मसल मसल के मिलाइएगा, क्योंकि जो प्याज हमने कट की है वो जो उसके अलग अलग से लच्छे निकलते हैं उसे भी हमने निकाल लेना है। इस तरीके से देखिए मैं दबाते हुए मसल रही हूँ ताकि प्याज के सारे जो एक एक स्लाइस है वो एकदम अलग अलग हो जाए। ये देखिए इस तरीके से। यहाँ पे हम पानी का यूज़ बाद में करेंगे, पहले इसे अच्छे से मिला लेते हैं। ये देखिए कई बार जो आम है और प्याज है दोनों में अपना पानी होता है तो ये जो बेटर है गीला हो जाता है। अब हमें ये बेटर बहुत ही ड्राई लग रहा था तो थोड़ा सा पानी मैंने यूज़ किया है, ज़रूरत होगी तो थोड़ा सा और डालेंगे। अब इसे अच्छे से इस तरीके से मिला लेंगे। अगर अभी तक आपने कच्चे आम और प्याज के पकौड़े नहीं बनाए हैं तो एक बार ज़रूर बनाइएगा, एकदम बनाएंगे तो इसके दीवाने हो जाएंगे, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम पकौड़े बनाने के लिए बैटर को तैयार कर लिए हैं और अब तेल रख दिया है गर्म होने के लिए। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। गर्म तेल में ही इस बैटर को इस तरीके से इकट्ठा करके हाथों से डाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से पकौड़ों को तल देंगे। आप प्याज के पकौड़े नहीं बनाना चाहते या कम ऑयली खाना चाहते हैं तो आप इसका चीला बना सकते हैं, आप इसकी टिक्की बना सकते हैं जो बहुत ही कम तेल में सिक के तैयार हो जाएगी। पर यहाँ पे हम आज बना रहे हैं पकौड़े। आप पकौड़े ज़रूर बनाइएगा इस सीजन में। ये देखिए इस तरीके से हम डाल देंगे और डालते ही हम इसे पलटेंगे नहीं, बस थोड़ी देर तक इसे इसी तरीके से सिकने देंगे ताकि एक तरफ से पकौड़ा थोड़ा सा अच्छे से फ्राई हो जाए, तब हम इसे अलट पलट के दोनों साइडों से फ्राई कर लेंगे। जो हमने सूजी डाली है ना, उसकी वजह से ये पकौड़ा बहुत ही कुरकुरा और क्रिस्पी बनेगा। इस तरीके से अच्छे से हमने कर लिया है फ्राई। कलर आप देख पा रहे होंगे, कलर बहुत ही प्यारा आया है। आप देख रहे होंगे एकदम कुरकुरा क्रिस्पी सा पकौड़े बन के हमारे हो गए हैं तैयार। मैं इसे निकाल लेती हूँ अलग छन्नी पे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है दोबारा से कढ़ाई में गिर जाए। ये देखिए अब इसे निकाल लेंगे अलग प्लेट में। यहाँ पे टिश्यू पेपर प्लेट में डाल रखा है पहले से ताकि जो भी थोड़ा बहुत ऑयल हो ये टिश्यू पेपर सूख ले। तो ये देखिए एकदम लाजवाब से पकौड़े बनके तैयार हुए हैं और बस अब दूसरा बैच भी हम फटाफट इसी तरीके से तैयार कर लेते हैं। तो देखिए तेल हमारा एकदम गर्म है और जब आप थोड़े गर्म तेल में पकौड़ों को तलते हैं तो पकौड़े तेल नहीं सोखते।
तो अब जब भी पकौड़े बनाइएगा तो तेल को थोड़ा अच्छे से गर्म कर लीजिएगा ताकि पकौड़े कुरकुरे भी बने और तेल भी ना पिए। तो एक बार हमने इस तरीके से डालने के बाद इसे अलट पलट के दोनों तरफ से फ्राई कर लिया है। और जब फ्राई करते हो तो गैस की फ्लेम को थोड़ी सी मीडियम कर लीजिएगा ताकि तेल थोड़ा कम गर्म हो और ये कुरकुरे बन पाए। तो ये देखिए इस तरीके से पकौड़ों को तल लेंगे और इतने पकौड़े तलने में तेल का जो हमने यूज़ किया है सारा तेल कढ़ाई में बच जाता है, क्योंकि गरम तेल में डालिए तेल बिल्कुल नहीं खत्म होता और अच्छे से पकौड़े फ्राई हो जाते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से अलट पलट के ये दूसरा वाला बैच भी हम कर लेंगे तैयार। ये देखिए, तो अब गर्मा गर्म पकौड़ों को निकाल लेते हैं क्योंकि ये हमारा दूसरा बैच भी हो गया है एकदम परफेक्ट बन के तैयार। तो इसे भी निकालते हैं छन्नी पे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल कढ़ाई में गिर जाए। ये देखिए, अब हम करते हैं इसे सर्व। तो सबसे पहले इसे डालेंगे टिश्यू पेपर पे और अब कर लेंगे सर्व। सर्व करने से पहले हम बनाएंगे आम की चटपटी सी चटनी मिनटों में। तो ये देखिए थोड़ा सा धनिया धो के डाल दिया है मैंने मिक्सर जार में, एक आम को छील के कट करके डाल दिया है। हरी मिर्चें डालेंगे पाँच से छह, तीखा आप अपने हिसाब से रखिएगा। एक चम्मच साबुत जीरा डाल देंगे और अब डाल देंगे नमक। इसके बाद हम थोड़ा सा पानी यूज करेंगे इस चटनी को पीसने के लिए। ये देखिए अब ढक्कन लगाते हैं और फटाफट मिनटों में बनने वाली चटनी तैयार कर लेते हैं। इन पकौड़ों के साथ ये चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो जब पकौड़े बनाए तो इस चटनी को जरूर बनाइएगा। तो ये देखिए इस चटनी को बनाने में आपको टोटल दो मिनट लगते हैं, इससे ज़्यादा का टाइम नहीं लगता है। दो मिनट से कम में ही चटनी बनके तैयार हो जाती है। तो चलिए पकौड़ों को करते हैं सर्व और उसके साथ सर्व करते हैं इस चटपटी सी आम की चटनी को भी। तो यहाँ पे देखिए मैंने टोमेटो केचप और आम की चटनी दोनों चीज़ों को लिया है। आपको जो चीज़ पसंद हो उसे ले सकते हैं। ये देखिए कुरकुरे क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी लाजवाब से पकौड़े बनके तैयार हैं और मैंने इसे सर्व किया है आम की चटनी और केचप के साथ। मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा और रेसिपी पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा अपनी फैमिली और फ्रेंड में। मिलते हैं एक नए दिन और नई रेसिपी के साथ। बाय बाय दोस्त।